Hi friends, welcome to P D classes. This is Manoj Sharma. आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं इंटरव्यू में, Nvs interview में क्या क्या हो रहा है। तो दोस्तों, यहां पर हम अच्छे से जानते हैं कि इन दिनों एनवीएस के इंटरव्यू हो रहे हैं और आज पर्टिकुलर पहला दिन है NVS interviews का। जो भी बातें हो रही है मैं आपके साथ सब डिस्कस करने वाला हूं। तो मुझे उम्मीद है आप हमारे दोनों चैनल्स एंजॉय कर रहे हैं, pd classes और इंटरव्यू गाइड, जिस पर हमने आपको बहुत से वीडियोस दे रखे हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यहां पर हमारे कुछ स्टूडेंट हैं जिन्होंने हमें इंटीमेट किया कि जब हम इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आठ से दस मिनट ऑन एन एवरेज, आप ये मानकर चलिए आठ से दस मिनट ऑन एन एवरेज आपका इंटरव्यू चल रहा है। अब इस इंटरव्यू के अंदर पूछा क्या क्या जा रहा है और क्या बातें मेन है उसकी बात सुन लो। डॉक्यूमेंटेशन में वो दस से पंद्रह मिनट लगा रहे हैं। आपके पास अपनी दसवीं बारहवीं की मार्कशीट होनी चाहिए, ओ बी सी सर्टिफिकेट वगैरह अगर जरूरत है सिक्स मंथ्स प्रायर आपके पास होना चाहिए, एडमिट कार्ड, दो आपकी स्नैप्स, आपको अच्छे से मालूम है। इसके बाद में जो मार्कशीट है आपकी ग्रेजुएशन वगैरह सब आपके पास अवेलेबल हो। अब आपको यूनिक बात मैं बताना चाहूंगा जो आप जरूर ध्यान रखिएगा अगर आप एनवीएस के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं जो आज के दिन शुरू हुए हैं। इस यूनिक बात के अंदर बताना चाहूंगा कि आप डॉक्यूमेंटेशन करवाने के बाद आप एंटर हो रहे हो इंटरव्यू चैम्बर में, उस समय आप फाइल जरूर अपने साथ ले जाइए। अब आप कहेंगे सर क्या फाइल हमारी वहां देखी जाएगी? तो मैं आपको पहले बता देता हूं भाई, फाइल आपकी नहीं देखी जाएगी। मैं आपको क्यों कह रहा हूं फाइल ले जाने के लिए, ताकि आपका कॉन्फिडेंस ज्यादा रहे। आप कभी भी नोटिस करना, आप किसी चैम्बर में विदाउट फाइल एंटर होकर देखिए और किसी चैम्बर में आप फाइल लेकर एंटर होकर देखिए, आप खुद कहेंगे हाँ जी सर आपने सही बताया था, जब हमारे हाथ में फाइल होती है तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल ज़्यादा होता है। अब बात करते हैं कि इंटरव्यू में क्या क्या बातें आ रही है, किन किन बातों पर हमको ध्यान रखना है। यहाँ पर ज़्यादा वो वेटेज इंग्लिश हिंदी नहीं दे रही है, तो आप अपनी लैंग्वेज हिंदी मोड रख सकते हैं, क्योंकि बहुत से बच्चे हिंदी में कंफर्टेबल रहते हैं। हाँ, थोड़े बहुत वर्ड आप इंग्लिश के यूज़ करना ताकि उनको ये जरूर लगे कि यदि आपको कहीं बाहर दूर भेज दिया जाए तो आप अपने आप को इस लैंग्वेज के द्वारा मैनेज कर लोगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो कैंडिडेट से पूछा जा रहा है वो मोस्टली इंट्रोडक्शन पूछा जा रहा है। तो मुझे उम्मीद है आप अपने इंट्रोडक्शन को बहुत बेहतरीन बनाकर बताएंगे, बहुत अच्छा इंप्रेशन आपका देंगे। इसके साथ साथ दो से, मैं ये कहूँगा दो मिनट बहुत ज़्यादा होते हैं, डेढ़ से दो मिनट आप अपने इंट्रोडक्शन को वहां तक वो सुन रहे हैं, उसके बाद वो आपसे क्रॉस क्वेश्चनिंग करेंगे, ऑब्वियस है। साइकोलॉजी बेस्ड क्वेश्चन जरूर पूछ रहे हैं और जो गेम आप बता रहे हैं पर्टिकुलर गेम से रिलेटेड। अभी एक कैंडिडेट ने बताया कि वॉलीबॉल सर मैं खेलना पसंद करता हूं, तो उनको बोला आप बोर्ड पर आइए और उसका कोर्ट बनाकर दिखाइए। तो मुझे लगता है कोर्ट मेजरमेंट जो भी आपका प्रोफाइल सिस्टम होता है उसके अकॉर्डिंग उन्होंने कोर्ट बनाने के लिए बोला होगा, देखा होगा किस मेजरमेंट के हिसाब से आप बनाते हैं। जैसे आज मैंने अपने नए चैनल पर रेसलिंग कोर्ट का बनाया है, और दो सौ मीटर और चार सौ मीटर के मैंने वीडियोज़ आपके लिए डाले थे अपने अपने दोनों चैनल्स पर, वो भी आपने जरूर देखे होंगे। इस तरीके से आपको आपसे सब्जेक्ट से रिलेटेड या फेवरेट गेम की रिलेटेड आपको क्वेश्चनिंग हो सकती है। कुछ साइकोलॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं वो भी सुन लीजिए। साइकोलॉजिकल बेस्ड क्वेश्चंस भी इंटरव्यू से पूछे गए, पर उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात हर इंटरव्यू वाले बच्चे के लिए मैं बताना चाहूंगा, दोस्तों जब भी आप आंसरिंग करें, आप अपने आंसरिंग हिंदी में दीजिए। मैं फिर से रिप्लाई करता हूं, ये एपीएस का इंटरव्यू नहीं है, ये एनवीएस का है। मगर जब आप आंसर दें, आप वर्ड्स कुछ इंग्लिश के जरूर यूज़ कीजिए। आप खुद देखेंगे जब आप इंग्लिश के वर्ड यूज़ कर देंगे तो एटलीस्ट वो आपको ये कहने लायक नहीं रहेंगे कि आपको इंग्लिश कम आती है क्या, आपको नहीं आती है क्या। यानी कि आप इंटरव्यूअर को मौका नहीं देंगे कि सर मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ इंग्लिश में या मुझे प्रॉब्लम है, ऐसा उसको लगने भी मत देना। ये कैसे संभव होगा? जब आप अपने जवाब में कुछ वर्ड्स इंग्लिश के रखेंगे। अब बात करते हैं कि उन्होंने आगे साइकोलॉजिकल बेस्ड क्वेश्चंस क्या किए। इसके अलावा कोई नॉर्मल क्वेश्चंस जैसे सिटी से रिलेटेड ऑब्वियस है वो आपसे पूछ सकते हैं, फैमिली बेस्ड क्वेश्चंस नॉर्मल किसी से पूछा किसी से नहीं पूछा। हाँ, साइकोलॉजिकल बेस्ड क्वेश्चंस मैं आपको बताना भी चाहूँगा और चाहूँगा आप वो प्रिपेयर भी कर लो ताकि आपको बेनिफिट मिले। तो सबसे पहला साइकोलॉजिकल क्वेश्चन यही था, सुनिए, बहुत अच्छा लगा मुझे ये क्वेश्चन कि आपके वहाँ कोई कैंडिडेट है और वो कैंडिडेट पढ़ाई में भी अच्छा है और गेम्स में भी अच्छा है। अब बताइए आप उसको कैसे मैनेज करेंगे, आप उसको किस तरफ डायरेक्ट डाइवर्ट करेंगे? क्या आप उसको अपने गेम्स की तरफ डाइवर्ट करेंगे या आप उसको ये कहेंगे बेटा पढ़ाई की तरफ आप डाइवर्ट रहो? तो आप उसको कौन सी डायरेक्शन देना पसंद करोगे? तो ये मुझे लगता है एक बहुत ही ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर जल्दी से हमें, ऐसा कहूँगा कि हमें इसके लिए प्रिपरेशन करनी चाहिए, क्योंकि देखो ये क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर हम फटाफट हाँ और ना एक तरफ नहीं रह सकते। तो हमें थोड़ा सा सोचकर डिप्लोमेटिक होकर अगर इसका हम जवाब दें तो हम ज़्यादा इंटरव्यूअर को इंप्रेस कर सकते हैं। मेरा जो कैंडिडेट पर्टिकुलर जहां से मुझे मालूम चला, मेरा जो सोर्स है उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेंबर्स आपके फोर हैं और उस वाले बैच में पूरे मेल ही थे चारों। और जब वो एंटर हुआ तो ऑब्वियस है उसने बोला गुड मॉर्निंग सर, अंदर आकर अच्छे से बोला, उनको बैठने के लिए बोला, ठीक है, ये सब सेटअप था। अब एक अच्छा क्वेश्चन फिर से मैं आपको दे रहा हूं जो हंड्रेड परसेंट पूछा गया है, आज के दिन ही पूछा गया है, तो उम्मीद है हमारे स्टूडेंट्स को अच्छा भी लगेगा। मेरे लिए भी ये क्वेश्चन नया था कि आपका स्टूडेंट कोई भी एक्स वाई जेड कॉम्पिटिशन या फिर किसी पर्पस से या खेलने के लिए कहीं पर भी बाहर गए हैं, दस पंद्रह दिन के बाद वो पर्सन लौटे हैं, यानी कि स्टूडेंट लौटे हैं, और अब ऑब्वियस है ये दस पंद्रह दिन की पढ़ाई उनकी बहुत खराब हुई होगी, क्योंकि दस पंद्रह दिन में आपने तो क्लास में पढ़ाया होगा। अब जो भी क्लास की पढ़ाई है या फिर और सब्जेक्ट्स हैं, उन सब्जेक्ट्स को आप उस बच्चे को कैसे कवर अप करवाओगे? आप ऐसा क्या करेंगे कि उस बच्चे की पढ़ाई भी ना खराब हो और जो भी वो खेलने गया हो, जो भी कॉम्पिटिशन्स में गया हो, उसका वो रोल भी अच्छे से निभाए और यहाँ पर उसकी पढ़ाई भी ना खराब हो। तो आप ऐसा क्या करेंगे कि उसका वेस्ट ना हो कुछ भी, उसका यूटिलाइज हो उस समय। तो मुझे भी लगता है दोस्तों ये क्वेश्चन अच्छा है और कल आपसे भी पूछ सकते हैं। और आज अगर पूछ रही है तो ऑब्वियस है कि इंटरव्यूअर के माइंड में कहीं ना कहीं इस तरीके के क्वेश्चंस, यानी हाइपोथेटिकल क्वेश्चन बोला जाता है इनको, तो ये क्वेश्चंस आपसे भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि डेमो के लिए फिजिकल वालों को तो कोई इतना स्पेशल नहीं दे रहे हैं, सिर्फ बोर्ड तक ले आकर या कुछ एक्टिविटी करवा रहे हैं। हो सकता है आपको मैंने जो अटेंशन, स्टैंडिटीज, टर्न्स वगैरह जो सिखाए थे वो आपसे पूछ ले, कमांड देनी सिखा पूछ ले। और जो म्यूज़िक वाली है ज़्यादातर सरस्वती वंदना वगैरह सुनते हैं वोकल वालों से, तो ये डिपेंड करता है, क्योंकि अभी दोस्तों आ, कोई ज़्यादा समय नहीं हुआ है, नौ बजे इंटरव्यू शुरू हुए थे, आप जानते हैं एक दो घंटे तो वैसे भी लग जाते हैं डॉक्यूमेंटेशन के लिए या वैसे फॉर्मेलिटीज़ वगैरह के लिए। तो जैसे जैसे हमें पता लगेगा हम आपको बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ देते जाएंगे। बाय that time आप हमारे दोनों चैनल से आ, कम से कम दो हज़ार से भी ज़्यादा वीडियोस इंजॉय कर रहे हैं और पर्सनालिटी पर वीडियो देखिए, बॉडी लैंग्वेज पर देखिए, इंटरव्यूज़ पे देखिए, खूब इंजॉय कीजिए हमारे दोनों चैनल्स को, pd classes और इंटरव्यू गाइड को। और बहुत बहुत धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए। Thank you.